ही ग्रीन हेड्रोजन जिस पर एक्दम देश की एकोनोमी बदल जाएगी आज हमारा फॉसिल फ्यूइल का इंपोर्ट आठ लाग करोड का है और पास साल में 25 लाग करोड का होगा अभी चन्नी आयटी ने यह समुद्र के पानी से सी वाटर से ग्रीन हेड्रोजन बना है और अ इंपोर्ट करने के होशकता है क्यों दिल्ली में पॉलूशन की जंजटे हो रही है इतनाल मितनाल बायो डीजल बायो सी एंजी इलेक्ट्री इन सब पर हमारी गाडिया चलेगी अभी मैं बिल्कुल दावा करता हूं कि दो साल के अंदर पेट्रोलियम कार स्कूटर और तीन वर्ड रिकॉर्ड के हिस्साब 37 किलो मिटर हमने अब हाइस इन द वर्ल्ड हमें इतना नाशनल आवे का स्ट्रक्शन कोवेड के बहुजूद किया फिर हमने एक दिन में चार किलो मिटर धाई किलो मिटर बड़ोदा मुंबई हाइवी पर हमने कॉंक्रेट रोड बना चुवीज घंटे में फिर विजापूर और सुलागूर के बीच में 25 किलो मिटर वन लें सिंगल लें विटुमें रोड चुवीज घंटे में बना तीन वर्ड रिकॉर्ड है तो मैंने सब अधिकारियों को बुला कर घर में सथकार किया जो मेरे था तब से पूरा ने रिट जो है आप इसमें स्टडी करी है आपके हर मुझे याद है अभीक सरकार जी जब जब भी मैं आते है तो मंगो कहता हूं एक रिसर्च इंस्टिटूट हर मेडिया के पास होना चाहिए ताकि हमें काफी जानकरी मिलेगी तो मैं आपको जरूर यह कहूंगा कि विशेश कि यह जो सोलर पैनल बनते हैं इसके सोलर से लिटेया भी बनते हैं वर्ल्ड में सबस्टेफ फास्टेश ग्रोइंग सोलर में हम लोग है और इतनी गिगावाट बना रहे कोई रेकॉर्ड नहीं हमारे पैरिस एकॉर्ड के बाद इंवर्मेंट के लिए हैड्रो पावर ग्र जरूर लिखिए अगर हमारी कुछ गल्दी है तो सरकार को उपर भी टिकार टिपने जरूर करिये जब तक इंपोर्ट नहीं कम होगा एक्सपोर्ट नहीं बढ़ेगा तब तक आत्मादिर भारत कैसे बन पाएगा और इसलिए इंपोर्ट सफ्टिट्यूट एकॉनोमी में क सब्सक्राइब को बताता हूं साड़े साथ लाग करोड का एक्सपोर्ट है यहीरो बजाज और टीवी एस एक्सपोर्ट कर रहे हैं और कल मैंने इलेक्ट्रिक साइकल देखी बाइसिकल जर्मनी में उसका डिजैन किया था हिरो वालों ने बनाए जुदियाना में भी उसका मार्केट वर्ड का छे लाग करोड का है और वो पूरी अब इंडिया में बनने लगी है तो यह भी कम से कम इसी से हम लोग हमारे देश का एक लाग करोड का एक्सपोर्ट बढ़ा सकते हैं और कितने छोटे-छोटे लोगों को काम मेलेगा तो आज वर्ड में एपोर्चुन पॉलिसी लाई अब अलिमिनियम कॉपर स्टील प्लास्टिक एड रबर यह एकदम सस्ता हो जाएगा तो हमारे कंपोनेंट्स जो है उसकी कॉस्ट चालिस टक के कम होगी तो हमारे देश में मेरी यह कोशिश है दिश्ट है कि पास साल के अंदर हिंदुस्तान वर्ल का होती इंपोर्टन अभी लीथियम आयल मैट्री एटीवन परसेंट देश में बन रही है अभी मैंने सभी डिपार्टमेंट और इस रोडियार्ड और प्रधान मंत्री के सैंटिविक एडवाइजर बड़ी बिटिक नीती आयोग सब को बुलाया और अब हम लोग अल्री रि है तो यह आप यह पड़िक को विजन देने में सरकार तो कोशिच करती है और इसलिए इसका क्रियानमेर करते हैं कि आयो करने काम करने लोगों से तुरु नहाराजी जसका मैने भाशन में कहा था उस जो कारागीर होते हैं वैस योजना को उनके जिले में सब्मिट करने के अबाद मजूर होने के लिए साथ साल लगते हैं अब यह साथ साल सुनकरी मेना माथा बहुत करम हुआ और मैने सबको कर इस तीन मेहने में होना चाहिए और नहीं हुआ तो मैं एक काम करूंगा एक सर्टिपिकेट त्यार रखोंगा वियरिस का आपका नाम डालोंगा और नरियल का बोरा लाकर रखता हूं आपिस में हाथ में नरियल और सर्टिपिकेट अपने घर जाओ तब मेरा परिणावी हुआ कि अभी मैंने पच्छास क्लस्टर का आठ दिन पनारिन पर ले उद्गाटन कर दिया और अभी सब योजनाओं का मैंने का तीन महने में जो नहीं करेगा उसकी चुट्टी अब इतना फास्ट काम हो रहा है कि मैं जो चार साल में मैंने देर सो क्लस अभी घरीब कारागिरों को काम मेलेगा अब जब व्यवस्टा को न्याइनी देती है तो स्वाबाय कुरूफ से हमें बोलना ही पड़ता है नहीं बोलेंगे तो मैं गल्ती करूंगा मैं मानता हुए जो व्यवस्टा काम नहीं करती उसकी उखाड को फेको मैंने लगनों प् एक्सपंशन चुएंट सही है के मुझे बता हो कि चिपचाप मैट के नीची मुन डी डाली आपको देखना है तो मुंबई में कभी आप जाओगे तो जे जे हॉस्पिटल से लेकर वीटी तक एक फ्लाइवर बना है मैंने ही बनाया जब मैं 95 में मंतरी था अब उसमें क्वीट का पारी एले